आप सब Ram Ji Ki Pathshala में आपका बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत ही बड़े ढंग से चल रही होगी। दोस्तों आपके लिए एक और वैकेंसी आ गई है। हालांकि मैं नहीं कहूंगा कि बहुत अच्छी वैकेंसी है या बहुत बढ़िया जॉब है, बट अगर आप एक जॉब सिक्योरिटी की तरह से चीजों को देख रहे हो तो आपके लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं आपको। दिल्ली सरकार के द्वारा या Delhi Home Guard डिपार्टमेंट द्वारा एक दस हजार से ज्यादा पदों पर एक वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें जॉब के टर्म्स जो हैं वो सारे मैं आपको यहां पर बताने वाला हूं। साथ में कौन अप्लाई कर सकता है, कौन अप्लाई नहीं कर सकता, उसके बारे में मैं आपको बता रहा हूं। उससे पहले जितने भी लोग देख रहे हैं, यूपी पुलिस कांस्टेबल की, यूपीएसआई, रेडियो ऑपरेटर, जितने भी एग्जाम चल रहे हैं उन सब की हम जबरदस्त तैयारी आपको यूट्यूब पर ही निःशुल्क करवा रहे हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। मैं आपको फटाफट के अंदाज में जल्दी जल्दी बता देता हूं कि क्या क्या चीजें हैं। देखो, होमगार्ड की भर्ती है कितनी, दस हजार दो सौ पिचासी पदों पर। स्पष्ट फटाफट ज्यादा टाइम ना लेते हुए दस हजार दो सौ पिचासी पदों पर चौबीस तारीख से यानी कि कल से आपके फॉर्म भरने चालू हो जाएंगे। तेरह फरवरी तक आपके फॉर्म भरे जाएंगे। अब इसमें इंपॉर्टेंट बात यह है कि मतलब आपकी जॉब कितने टाइम तक के लिए रहने वाली है। तो इन्होंने बोला है कि भाई हम तीन साल, थ्री इयर्स, हम तीन साल तक के लिए मतलब ये सेवा प्रदान करेंगे आपको। यदि आपका परफॉर्मेंस अच्छा रहता है तो दो साल का हम एक्सटेंशन आपको दे देंगे। मतलब फिलहाल पांच साल की टोटल बात कर रहे हैं, जिसमें जो एक्सटेंशन है उसमें भी रिजर्वेशन वगैरह दिया जाएगा, है ना। बाकी बात बोल रहे हैं इसमें कि out of each category one third vacancies are reserved for women, यानी कि जो भी इन्होंने वैकेंसीज का कैटेगराइजेशन कर रखा है कि इस कैटेगरी में इतनी वैकेंसी, इस कैटेगरी में इतनी वैकेंसी, उसका तैंतीस प्रतिशत लगभग ये महिलाओं के लिए आरक्षित कर रहे हैं और साथ में जो टेन परसेंट है वो एक्स सर्विसमैन के लिए इन्होंने रखा है। अब अगर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की हम लोग बात करें कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, कौन फॉर्म भर सकता है, तो सबसे पहली बात तो वो होती है कि आप भारत के नागरिक होने चाहिए। ये तो बात है ही है कॉमन, इसमें कोई अलग सी बात तो नहीं है। पर इसमें इंपॉर्टेंट बात यह है कि आप भारत के नागरिक होने चाहिए, बट आप दिल्ली एनसीआर के अंतर्गत होने चाहिए। क्या होने चाहिए? दिल्ली एनसीआर, है ना। यहां पर लिखा है एलिजिबिलिटी में कि सिटीजन ऑफ इंडिया, क्या लिखा हुआ है मेरे भाई? सिटीजन ऑफ इंडिया लिखा हुआ है, and resident of national capital territory NCT of Delhi, है ना। तो इसको आप देख लीजिएगा थोड़ा, इसके बारे में बताएंगे हम थोड़ा सा आपको। तो एनसी, एनसीआर के, एनसीटी के क्षेत्र के आप लोग होने चाहिए, दिल्ली के निवासी होने चाहिए, दिल्ली का जो राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र लगता है वहां के निवासी आप होने चाहिए। और उसके लिए अगर आप क्या प्रूफ दिखाओगे तो आपका कोई पासपोर्ट होना चाहिए, या आपके पास इलेक्शन कमीशन की आईडी होनी चाहिए, current and valid ration card भी हो सकता है, ठीक है, आप वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस भी दिखा सकते हैं, है ना, आप पासबुक भी दिखा सकते हैं, ये सारी चीजें आप दिखा सकते हैं। तो आपका दिल्ली के क्षेत्र के आसपास का होना जरूरी है, जिसमें उत्तर प्रदेश के जिले आते हैं, हरियाणा के जिले आते हैं, ठीक है, राजस्थान का भी कुछ हिस्सा लगता है, इस तरह से।
ठीक है, एज कितनी होनी चाहिए, तो एज होनी चाहिए आपकी 20 से 45 साल। ठीक है, और इसमें स्पष्ट रूप से लिखा गया है कि 1 जनवरी 2000, कहां पे लिखा है, हाँ, 1 जनवरी 2004 के बाद जन्म ना हुआ हो और 2 जनवरी उन्नीस सौ उनासी से पहले जन्म ना हुआ हो, है ना। और up to 54 years for ex serviceman, जो एक्स सर्विसमैन है वो चौवन साल तक के भी अगर हो गए हैं तो वो इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, अगर क्वालिफिकेशन की बात करें तो सीधे सीधे इसमें मांगा गया है कि ट्वेल्थ पास सीनियर सेकेंडरी, है ना। आप अगर नॉर्मल अप्लाई करना चाहते हो तो बारहवीं पास आपका होना चाहिए और एक्स सर्विसमैन वालों के लिए टेंथ पास से भी काम चल जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हाइट की बात करें तो पुरुषों के लिए कम से कम हाइट एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर और महिलाओं के लिए एक सौ बावन सेंटीमीटर से काम चल जाएगा। अब देखो इसमें सारी की सारी बात जो की जा रही है उसको भी आपको समझना जरूरी है कि पहले क्या होगा, पूरा प्रोसेस इन्होंने दे रखा है, आगे मैं बताने की कोशिश करता हूं। बट पहले आपका क्या होगा, पहले आपका इसमें फिजिकल करवाया जाएगा। क्या करवाया जाएगा दोस्तों, पहले आपका इसमें फिजिकल करवाएंगे। यहां पर आप देख सकते हैं ये फिजिकल की डिटेल्स इन्होंने यहां पे दे रखी है। क्या कि फॉर मेल कैंडिडेट्स जो है उनका क्या है कि अगर आपकी 30 साल तक उम्र है तो 1600 मीटर की दौड़ आपको 6 मिनट में पूरी करनी है। अगर आपकी उम्र 30 से 40 साल है तो 1600 मीटर की दौड़ आपको 7 मिनट में पूरी करनी है। अगर आपकी उम्र 40 से 45 साल है तो 1600 मीटर की दौड़ आपको 8 मिनट में पूरी करनी है। और यदि आप एक्स सर्विसमैन हैं और आप चौवन साल मतलब आगे 45 साल से आगे जितनी भी एज है तो 1600 मीटर की दौड़ 10 मिनट में पूरी करनी है। इसी प्रकार महिलाओं के लिए 1600 मीटर की दौड़ 30 साल तक की जो उम्र है उसमें 1600 मीटर 8 मिनट में, 30 से 40 महिलाओं के लिए 1609 मिनट में, 40 से 45 महिलाओं के लिए 1610 मिनट में और एक्स सर्विसमैन इत्यादि अगर कोई है तो 1612 मिनट में करना पड़ेगा। आगे लिखा है only those candidates who qualify in physical measurement, जो माप तौल में दौड़ भाग में जो पास होंगे वही रिटन एग्जाम में बैठेंगे। और आगे लिखा है कि सिलेक्शन जो होगा फिर आगे वो रिटन कट ऑफ के आधार पर पूरा का पूरा निश्चित किया जाएगा। कितने रुपए पे करने पड़ेंगे, तो आपको 100 रुपए फीस जमा करनी पड़ेगी। यहां पर ये सारी सारी बातें लिखी गई हैं। तो आप में से जो एलिजिबल है, इस पद के लिए योग्य है, करना चाहता है तो कर सकता है। बाकी दो तीन साल अगर दिल्ली के आसपास के एरिया के आप हैं, एनसीआर एरिया के, एनसीटी एरिया के हैं, तो आपको जरूर इसके मतलब बारे में फॉर्म भरना चाहिए। एक बार भर के देख लो। बाकी इससे अच्छी अच्छी पोस्ट भी अभी आपकी आई हुई है, उनके लिए भी आप बेटर प्रिपेयर करते रहो। तो इसी अच्छी बात के साथ आप देख रहे थे राम जी की पाठशाला। मैं हूं राम भारद्वाज। जय हिंद, जय भारत।